एक पंच्कुला जिला के लोगों के लिए एक एहम मुद्दा है जो छोटे-छोटे प्लॉट होड़र्स हैं या जिन्होंने मकानों की छोटे-छोटे रिजिस्ट्रियां करानी है उनको भी इसके कारण कुछ तकलीफ आई है लेकिन सरकार का मकसद इसको नहीं केवल जो अनाथराइज कालोनीज डिवेल्प हो रही है उन अनाथराइज कालोनीज ना डिवेल्प हो रेगुलर वे से जो सरकार की चार्जिस हैं वो भर करके वो डिवेल्प हो ताके हैफजर्ड ग्रोथ जो हो रही है उसको रोका जा सके सिटी है प्लेंड सिटी है उसके अंदर प्लेंड ग्रोथ हो उसी को लेकर कि यह सेवने का जो अधारा यहां पर लगाई गई है इसको आगे को विचाथ है सब्सक्राइब है इसको आगे मैंने अगने मुख्यमंतरी जी से बात किया है कि हम छोटे-छोटे जो प्लॉट एक सब्सक्राइब जीत जीस थरीके से हुई है मेर सुनाव को लेकर के आप पार्शनों को लेकर के अब ओध कब होगी और दूसरा डिप्टी मेयर सीनियर डिप्टी मेयर को लेकर के क्या विचारते रहे हैं दिखिए मैं सबसे पहले तो पंचकुला की जो जनता है पंचकुला के सूजवान लोग हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ अभारवेच्ट करता हूँ कि उन्होंने एक साल के अंदर दूसरी बार पंचकुला को जो एक बहुमत से जिता करके भीजा है पंचकुला के अंदर भारते जन्ता पार्टी की जीत जो है एक साल में दूसरी बार ये दूसरा टेस्ट था जिसमें हम सखल हुए है और मैं समगता हूँ कि जो हमारे ग्यारा पारसे चुन करके हैं नौ बीजेपी के हैं दो जजबा के हैं और मेर हमारे कुलोशन को जुन करके आए है ये पंचकुला के विकास के लिए सबी जो विपक्ष के साथी भी है उनको लेकर के पंचकुला का विकास अच्छे डंग से हो हमारा एक ही टार्गेट है एक ही मकस्द है उसके अंदर सब लोग साथ लगेंगे तो बहुत अच्छा होगा दूसरा कल मैं समस्ता हूँ के कल साइम साड़े तीन बजे जो नए चुने गए मेर और पार्श्टों को ओथ जो दिलाई जाएगी वो पी ड़ुडी डेस्ट हाउस जो सेक्टर एक के अंदर है पंचकुला में वहाँ पर उनकी ओथ होगी और उसके पस्चाथ जो आगे की प्रक्रिया आया चाहिए वो बैठ करके चर्चा करेंगे और उसके पस्चाथ उनके बारे में निरने करेंगे देखिए चर्चा की बात है ये निरने हाई कमान लेगी उसके बारे में मेरा कहना कुछ भी समरू नहीं है